है फेस्टिव सीजन की और इस वक्त त्योहारी सीजन अपने जोरों शोरों पर है। देश भर में नवरात्रि के साथ साथ दिवाली की भी तैयारियां अब शुरू हो चुकी हैं और दशहरा से दिवाली तक कंपनियों ने कंज्यूमर को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए तरह तरह के ऑफर भी दे रही हैं। इस मौके पर मारुति के सेल्स एंड मार्केटिंग के सीनियर ED Shashank Srivastava के साथ खास बातचीत की हमारे संवाददाता दानिश आनंद ने। आइए आपको दिखा देते हैं उसकी एक छोटी सी झलक।
देश में त्योहारी सीजन की शुरुआत हो चुकी है और इस समय फिलहाल अलग-अलग देश के कोनों पे अलग-अलग तरह के फेस्टिवल्स मनाए जा रहे हैं, लेकिन हर कोई दशहरा और दिवाली का इंतजार कर रहा है क्योंकि इस टाइम पीरियड को काफ़ी ऑस्पिशियस माना जाता है बिग टिकट परचेजेस करने के लिए, जैसे कि एक चाहे गाड़ी खरीदना हो। और हम इस समय मौजूद हैं मारुति सुजुकी के हेडक्वार्टर्स में दिल्ली में और हमारे साथ जुड़े हैं mister Shashank Srivastava, senior ED sales and marketing और Maruti Suzuki India. Sir, ET Now Swadesh से बात करने के लिए धन्यवाद। हम इस समय फेस्टिवल सीजन के बीच में हैं।
शुक्रिया। जी।
सबसे पहले सर आपकी प्रिपरेशंस क्या है वो हम जानना चाहेंगे।
देखिए, हर बार की तरह आ, हमने ये देखा है कि प्रिपरेशन बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि ये आपने सही फरमाया, ये एक ऐसा दौरानिया होता है जब पूरे देश में, खासकर उत्तर प्रदेश, उत्तर देश हमारे भारत में या सेंट्रल इंडिया में, ईस्ट इंडिया में और वेस्ट इंडिया में काफ़ी ये फेस्टिवल बहुत ज़ोर शोर से मनाया जाता है। तो इस बार भी हमने तैयारियां की हैं। हमने देखा है कुछ ऐसे बहुत ही ऑस्पिशियस दिन होते हैं जिसमें बहुत सारे कस्टमर गाड़ी लेना चाहते हैं, डिलीवरी लेना चाहते हैं, जैसे धनतेरस। तो उस तरह के दिनों में हमने हम स्पेशल अरेंजमेंट्स करते हैं डीलरशिप्स पे, कस्टमर्स का ख्याल ज़्यादा ख्याल रखने का, क्योंकि वो कई बार प्रोसेस लंबा होता है, क्योंकि बहुत सारे कस्टमर गाड़ी लेते रहते हैं, कुछ एक्सेसरीज फिट कराते हैं, उसमें भी वक्त लगता है। तो मैन पावर की हम एक स्पेशल ट्रेनिंग करते हैं कि कैसे लार्ज नंबर ऑफ कस्टमर्स को हैंडल किया जाए। और इस बार भी हमने देखा कि डिमांड की साइड पे अच्छी डिमांड आई है और पिछले करीब एक डेढ़ साल से थोड़ा सप्लाई साइड के कॉन्स्टेंट्स रहे हैं सेमीकंडक्टर की वजह से, और यही वजह है कि हमारी जो Pending bookings हैं वो काफ़ी बढ़ी हुई हैं। Maruti Suzuki की 4,40,000 Pending bookings हैं, और लेकिन ये मॉडल वाइज अलग अलग हैं। तो हमें ये भी कंज्यूमर को की ये भी तैयारी करनी पड़ती है कंज्यूमर्स को बताने के लिए कि वो जो वेटिंग पीरियड है वो क्यों है, और ये एक्सप्लेनेशन हमें देना पड़ता है। और अगर कुछ और उनको इंतज़ार कर, करना है तो उनको हमें एग्जैक्ट वेटिंग पीरियड भी बताना पड़ता है।
राइट जी। सर, हमने देखा है कि फेस्टिव, क्योंकि हम एक बहुत बड़ा देश है और काफ़ी अलग अलग फेस्टिवल्स पहले ही शुरुआत हो जाती है। ओनम जैसा आपने बताया, ओनम पहला एक टाइम पीरियड होता है जब इंडस्ट्री बहुत उत्सुक होती है अपनी गाड़ियां बेचने के लिए। तो सर इस बार का ओनम और गणेश चतुर्थी जो ये है दो फेस्टिवल्स, इसकी अभी सेल्स कैसी हुई हैं और कैसा रहा है रियली?
जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया। हमारे मुल्क में जो त्यौहार होते हैं वो अलग अलग वक्त पे होते हैं और इसका आगाज़ जो है साल का त्योहारी जो दौरानिया है उसका आगाज़ जो है केरला से होता है, जहां सत्रह अगस्त से ओनम का शुरुआत होती है। इस बार हमने देखा कि करीब 10 से 15 फ़ीसद डिमांड में जंप आई है। आ, लेकिन हाँ, रिटेल अफेक्टेड था क्योंकि इन्वेंट्री कम थी और कुछ मॉडल्स में जैसे मैंने बताया वेटिंग पीरियड है और गाड़ियाँ अवेलेबल नहीं हैं, लेकिन डिमांड अच्छी रही है और हमें उम्मीद है कि ये दशहरा और जो दिवाली का जो पीरियड है जो हमारे ज़्यादातर देश के हिस्सों में मनाया जाता है उसमें भी डिमांड अच्छी स्ट्रांग होगी।
राइट सर, आपने अभी दो महीने पहले आप दो नए अपने प्रोडक्ट्स वापस लेकर आए हो। अब हमने देखा कि विटारा भी एक ऑल न्यू अवतार में आई है, तो आपने एक अच्छी एसयूवीज मार्केट में वापस आप लेकर आए हैं, तो डिमांड इन दोनों गाड़ियों की कैसी है और ओवरऑल ऐसी कौन से सेगमेंट्स हैं, कौन सी गाड़ियां हैं जिन पर हम देख रहे हैं कि कस्टमर्स का ज़्यादा रुझान है?
जी देखिए, अगर आप पिछले गुज़िश्ता दो तीन साल की बात करें तो एसयूवी की तरफ रुझान कंज्यूमर का ज़्यादा बढ़ा है और यही वजह है कि जो एसयूवी सेगमेंट का जो हिस्सेदारी है मार्केट की वो अब चालीस फ़ीसद के ऊपर हो गई है और ये सबसे बड़ा सेगमेंट निकल के आया है। और एंट्री लेवल एसयूवी में हमारी विटारा ब्रेजा है और उसने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। जब से ये लॉन्च हुई है ये नंबर वन गाड़ी रही है उस सेगमेंट में और आ, हमारी जो नई ब्रेजा है उस पर करीब एक लाख पच्चीस हज़ार के करीब बुकिंग आई आई हैं अभी तक और पिछले महीने वो एसयूवी में नंबर वन गाड़ी रही है। और अब हम मिड एसयूवी सेगमेंट में नई ग्रैंड विटारा उतारने जा रहे हैं जिसके जिसका सेल का आगाज़ जो है हम पहले नवरात्र से करेंगे 26 सितंबर से। और अभी हमने उनकी प्राइस तो हमने अब कीमतें नहीं बताई हैं बाज़ार में, लेकिन फिर भी हमने देखा कि अच्छा ट्रैक्शन है और पचपन हज़ार से ज़्यादा हमारे पास बुकिंग अभी तक आ, आ, आ चुकी हैं।
राइट festive सीजन ऑस्पिशियस तो बिल्कुल होता है, लोग तभी गाड़ी परचेज करते हैं, लेकिन एक और कारण होता है कस्टमर्स ऑफर्स और डिस्काउंट्स को लेकर खासकर वेट करते हैं कि जल्दी से फेस्टिव सीजन आए और हम बुकिंग करें और उस टाइम पे गाड़ी घर पे लेकर आएँ। तो इस बारी का फेस्टिव सीजन में ऑफर्स और डिस्काउंट्स किस तरह के हैं? हम जानते हैं कि थोड़ा सप्लाई और डिमांड साइड कंस्ट्रेंट्स है, रॉ मटीरियल का थोड़ा इशू है, लेकिन इस पूरे माहौल में भी क्या एक कस्टमर एक्सपेक्ट कर सकता है इस बारी जब वो मारुति के शोरूम में एंटर करेगा, कितना डिस्काउंट है, कोई खास ऑफर उनको मिलेगा या नहीं?
जी, तो आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि इस ये वक्त ऐसा वक्त होता है जब कंज्यूमर्स चाहता है कि जो ओ ई एम्स हैं उनकी तरफ से कोई स्पेशल ऑफर्स हों और एक्चुअली वो ऑफर्स जो होते हैं वो एक डिमांड और सप्लाई के गैप के फंक्शन होते हैं। और इस बार जैसे मैं आपको पहले भी फरमा रहा था कि डिमांड साइड ज़्यादा है और सप्लाई साइड कुछ वजह से कम है, लेकिन हर मॉडल में ऐसा नहीं है। तो अगर आप Maruti Suzuki की बात करें तो हमारे अर्टिगा है, बलेनो है, ब्रेजा है, डिज़ायर है, इन सब में वेटिंग काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन जो वन लीटर की जो हमारी गाड़ियाँ हैं वहाँ पे सप्लाई थोड़ी बेहतर है और यही वजह है कि हम कंज्यूमर्स को इन गाड़ियों में जैसे वैगन आर वन लीटर है, एस्प्रेसो है, सेलेरियो वन लीटर है, इसमें हम शायद कुछ ऑफर इस बार सीज़न में अच्छा दे सकें।
राइट सर, हमने देखा कि दो साल पहले साहब कुछ कोविड चल रहा था और उस टाइम हमने देखा कि काफ़ी ओ ई एम्स ने ऑनलाइन बुकिंग्स भी करी, तो इस टाइम जब हमने देखा कि कोविड के इफेक्ट जब थोड़े बहुत कम हो गए हैं तो क्या कैसा ट्रैक्शन आपको दिख रहा है इस बारी ऑनलाइन बुकिंग्स और सेल्स में?
हाँ, तो देखिए, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं आपकी। जैसे अगर हम पिछले पाँच साल में इसका रुझान देखें तो 2016-17 में तो सिर्फ तीन फी-, तीन फीसद बुकिंग्स जो थी, जो इंक्वायरीज थी वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आती थी, लेकिन इस समय 35 से 40 फीसद इंक्वायरीज जो हैं वो इस हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आ रही हैं। बुनियादी वजह यही है कि एक तो कंज्यूमर की जो रुझान है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म के मुतल्लिक बढ़ गया है, लेकिन एक और वजह है जैसे आपने बताया कि कोविड के दौरान चूँकि वो शोरूम में विज़िट नहीं कर सकते थे लॉकडाउन की वजह से, तो उन्होंने ये कोशिशें की कि गाड़ी के बारे में डिजिटल प्लेटफॉर्म पे पता किया जाए और हमने भी उस प्लेटफॉर्म को मजबूत किया है। इनफैक्ट अगर जो 26 टच पॉइंट्स होते हैं कंज्यूमर की पूरे बाइंग जर्नी प्रोसेस में, जर्नी में, उसमें हमने उस पूरे सफ़र में 26 में से 24 पॉइंट्स जो हैं वो हमने डिजिटाइज कर, डिजिटलाइज कर दिए हैं। तो लिहाजा कस्टमर का रुझान भी इस तरफ बढ़ा है और अब मेरे को लगता है कि ये मुस्तकिम हो गया है, कि स्टेबल हो गया है ये प्रोसेस, और ये अब दोबारा कोविड के जाने के बाद भी अब वो दोबारा उस ओरिजिनल स्टेट पे नहीं जा रहा है। ये, ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म का यूसेज है इसका रुझान कंटिन्यू कर रहा है और मुसलसल बल्कि बढ़ रहा है, और यही वजह है कि हमने देखा है कि इसका, इस प्लेटफॉर्म पे कोविड के बाद भी ये रुझान जारी है।
राइट सर, आखिरी सवाल, to sum sum it up हमारा पूरा कॉन्वर्जेशन, इस बार का फेस्टिव सीजन अगर आपको एक लाइन में बोलना हो या एक वर्ड में बोलना हो तो क्या एक ब्लॉकबस्टर फेस्टिव सीजन जाने वाला है Maruti Suzuki के लिए या एक अच्छा फेस्टिव सीजन जाने वाला है?
मेरी नज़र में ब्लॉकबस्टर होना चाहिए, लेकिन जैसे मैंने बताया कि वो जो सप्लाई साइड के कॉन्स्टेंट्स हैं, हम बेसिक, बेसिकली उस पे ये, ये, ये जो नंबर्स हैं इसमें, ये उस पे मशरूत है कि प्रोडक्शन जो है वो डिमांड पैटर्न के मुताबिक होता है नहीं। अगर वो डिमांड पैटर्न के मुताबिक होता है तो निश्चित रूप से ब्लॉकबस्टर सीज़न होना चाहिए।
जी sir, so here it is, आपने मिस्टर shashank srivastava को सुना और to sum it up Maruti Suzuki की पूरी एक्सपेक्टेशन है कि इस बार का फेस्टिव सीजन अच्छा जाएगा और Maruti Suzuki पूरी उम्मीद कर रही है कि इस बार की जो सेल्स होंगी उसके बाद जो एक वर्ड कंपनी बोलना चाहती है वो है ब्लॉकबस्टर सेल्स। तो here it is, Maruti Suzuki full expectation है कि फेस्टिव सीजन अच्छा जाएगा और फुल उम्मीद है कि इस बार की सेल्स एक ब्लॉकबस्टर सेल्स रहेंगी।
बिल्कुल, तो ये त्योहार के मौके पर मारुति की क्या तैयारियां हैं ये हम आपको अभी बता रहे थे।